पूरी की पूरी आधी दावेदारी मांगी हो और उसे जीरो दावेदारी दे गए हो मगर फिर भी वो खुश देखे नहीं ना मगर यूपी की कुछ ऐसी ही सियासत रहती है दरसल उतर प्रदेश में कॉंग्रिस को चार जून को लोग से बार चुनाव परिणाम में 6 सीटे मिली तो ऐसा लग रहा था कि अखिलेश यादव की वज़से उसकी मजबूती का रास्ता खुल गया है लेकिन अब अखिलेश यादव ने ही कॉंग्रिस को चार महीने बाद ऐसी पटकनी दी जो से लंबे समय तक याद रहने वाली है दरसल इस पटकनी की एक और खास बात है अखिलेश ने कॉंग्रिस को पटकनी तो दी है उपर से ये भी कह दिया है कि ये पटकानी कॉंग्रिस के सयोग से ही दी गई है अखिलेश यादव ने कल देराथ सोशल मीडिया प्लेटफोर्म एक्सपर एलान किया कि सपा यूपी में होने ज़ा रहे उप चुनाग की सभी नौ विदान सभा सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारेगी मतलब गटबंदन दल कॉंग्रिस यहां ठंठन गोपाल बन गई अखिलेश ने एक्सपर लिखा बात सीट की नहीं जीत की है इस लड़नी थी के तहट इंडिया गटबंदन के सेक्ट प्रत्याशी सभी नौ सीटों पर समाजवादी पार्टी के चुनाव चुन साइकल के निशान पर चुनाव लड़ेंगे उन्होंने का कि कॉंग्रिस ने सपा को अभूत पूर्व सायोग दिया है यानि कि अखिलेश यादव ने राहूल गांधी के कॉंग्रिस को जम कर पीटने के बाद रोने का मौका भी नहीं दिया कॉंग्रिस ने तो जुनाव में पाच सीटों पर दावेदारी करके जटाया था कि सपा से कॉंग्रिस कहीं भी छोटी नहीं बलकी बराबर की साथ ज़दार है लेकिन सपा ने कहा और साबित भी कर दिया कि सियासत में छोटा छोटा ही होता है अखिलेश ने ऐसी चाल चली कि कॉंग्रिस करे तो अब क्या करे लेकिन एक सवाल तो आपके मन में भी उट्रा होगा कि अखिलेश यादव ने आखिरी एक कमाल किया कैसे तो चलीए वो भी बता देते हैं दरिस्टर यूपी उप चुनाव में सपा की तरफ से कॉंग्रिस को ठेंगा दिखाने के पीछे एक वज़़ा और भी है लोग से बाद चुनाव में सपा ने 63 जब की कॉंग्रिस ने केवर 17 सीटों पर साज़िदारी में चुनाव लड़ा था सपा 63 में से 37 सीटे जीत कर तकरीबन 7 फीसिदी का स्ट्राइक रेट हासिल करने में कामियाब रही जबकि कॉंग्रिस 17 में से सर्फ 6 सीटे जीत पाई और स्ट्राइक रेट में समाजवारी पार्टी से काफी पीछे रह गए कॉंग्रिस पार्टी का स्ट्राइक रेट केवर 35 फीसिदी रहा इसलिए कॉंग्रिस ने चुनावी मैदान में विरोधियों के हाथ पिटने की जगा साती के हाथों पच्छाड़े जाने का विकल्प चुन लिया उपचुनाव से कदम वापस खीच रिया कुल मिलाकर अखिलेश की चाल ने यूपी उपचुनाव में कमाल कर दिया है